Hello friends, how are you all. आज हम ठंडा ठंडा cool cool watermelon juice और watermelon shake बनाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। watermelon juice बना लेते हैं। इसके लिए हम watermelon ले लेंगे और उसे हम कट कर लेंगे। उसका जो रेड वाला पार्ट है वो ले लेंगे और उसके थोड़े छोटे टुकड़े कर देंगे। बीजे अगर जूस में आप बीजे हटाना चाहो तो हटा सकते हो, नहीं हटाना चाहो तो उसमें हम छान के ले लेंगे। इसलिए जूस के लिए हमें बीजे ज़्यादा हटाने की ज़रूरत नहीं है। मैंने यहाँ हटा दिए हैं, एक आध रह जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं है। पर जब हम shake बनाएंगे तो उसके सारे बीजेस हम हटा देंगे। तो ये अब मैंने watermelon ले लिया है एक बाउल के लगभग। और अब हम इसमें एक चम्मच शक्कर डाल देंगे। आप इसमें शहद भी ले सकते हैं। और थोड़ा सा हम इसमें पुदीना डाल देंगे। पुदीना पाउडर लिया है, आप फ्रेश पुदीना भी ले सकते हो। एक चुटकी काला नमक लिया है, थोड़ी सी बर्फ़ डाल दी है और आधा नींबू का रस हम इसमें डाल देंगे। और बस झटपट हम तरबूज का जूस बना लेंगे। हम इसे मिक्सी में कुछ सेकंड्स के लिए ब्लेंड कर लेंगे। इससे इसे बहुत ही जल्दी, बहुत ही आसानी से watermelon का जूस रेडी हो जाता है और पीने में ये बहुत ही अच्छा लगता है। तो अब हम इसे छान लेंगे ताकि इसके कोई बीजेस अगर रह गए हों तो वो छन जाएंगे। ये देखिए, ये हमने जूस को छान लिया है। आइस हमने इसमें पहले डाल दी है, तो बस हमें इसे ग्लास में सर्व कर लेना है और इसे लेमन स्लाइस और watermelon स्लाइस से डेकोरेट करके आप इसे ठंडा ठंडा एंजॉय कीजिए। तो ये बहुत ही आसानी से बनने वाला इंस्टेंट watermelon juice हमारा रेडी हो गया है। झटपट ये बन जाता है और पीने में बहुत ही टेस्टी लगता है। नींबू और काला नमक इसमें मिलकर बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इसमें। अब हम shake बना लेते हैं। उसके लिए हम तरबूज ले लेंगे और अब हम shake बना रहे हैं तो हमें इसके सारे बीजेस हटाने हैं।
तो मैंने इसके बीजेस हटा लिए हैं और इसके छोटे छोटे पीसेस काट लेंगे ताकि कोई भी बीज इसमें ना रह पाए। अब हम मिक्सी के जार में ले लेंगे इसे। ये देखिए पतली पतली स्लाइस में इसे कट किया है ताकि कोई बीज इसमें नहीं रहे। अब हम इसमें दूध डालेंगे और शक्कर डाल देंगे। तो मैंने यहाँ दो छोटे चम्मच शक्कर ले ली है और दूध यहाँ पे गोल्ड वाला लेना है। आप चाहो तो टोंड दूध भी ले सकते हो, पर इसमें गोल्ड वाला ही बहुत अच्छा रहेगा क्योंकि हम ice cream का यूज़ नहीं करेंगे, हम इसमें कुछ भी नहीं डालेंगे, सिर्फ दूध डालेंगे। अब हम इसे ग्राइंड करके ले लेंगे। ये देखिए मिक्सी में थोड़ी देर हम इसे चला कर ले लेंगे तो ये हमारा बहुत ही स्मूथ सा शेक जो है वो रेडी हो जाएगा। अब आप इसमें चाहो तो आइस डाल सकते हो। वैसे दूध बहुत अच्छे से चिल्ड था तो आइस की ज़रूरत नहीं है। और इसे कटे हुए watermelon से छोटे छोटे टुकड़ों से डेकोरेट कर सकते हैं और watermelon स्लाइस से भी आप इसे डेकोरेट कर सकते हैं। और इसे आप ठंडा ठंडा एंजॉय कर सकते हैं। ये देखिए बहुत ही जल्दी बनने वाला watermelon shake रेडी है। आप इसमें Basil सीड्स भी डाल सकते हो, पर मैंने यहाँ बहुत ही कम सामान से और बहुत ही आसानी से बनने वाला watermelon shake बनाया है। इसमें हमने सिर्फ भैंस का दूध और शक्कर का यूज़ किया है और इसे छोटे छोटे watermelon स्लाइस से डेकोरेट किया है।